Hello friends, welcome to MRK study. In this video talking about top 100 strength of material question, mechanical engineering के क्वेश्चन रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे यहाँ पे, ठीक है। मैं आपको top 100 पूरे क्वेश्चन कराऊंगा, आपको पूरा वीडियो देखना है ध्यान से, ठीक है। इस पार्ट में हम 50 क्वेश्चन रखेंगे, 50 क्वेश्चन पहले पार्ट में रखेंगे, 50 क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट में रखेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखना भाई, नंबर 1 वीडियो रहेगा ऑन यूट्यूब पे, ठीक है। बहुत बहुत ही ज़्यादा एक फुल डिटेल में करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है, रिक्वेस्ट रहती है आपसे लाइक करने की, और चैनल को जो भी लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं भाई। यहाँ पे देखिए, एक मिनट, हम्म, तो जो भी लोग नए हैं, डिप्लोमा वाले हों, डिप्लोमा वाले जो भी लोग हैं या फिर आईटीआई वाले हैं, चाहे बीटेक वाले, वो सभी लोग सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ठीक है। यहाँ पे तैयारी कराई जाती है ONGC, HPCL, IOCL, BARC, SAIL, NTPC, all PSU and government के, ठीक है। चलिए तो देखते हैं नेक्स्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, 1.0 newton per metre is equal to, 1.0 metre is equal to, तो क्या होगा भाई इसमें, 1 point pascal, 1.0 MPa, 1.0 bar and 1.0 kilo pascal. बताइए करेक्ट आंसर क्या हो सकता है इसका, आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में, नहीं बताना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई, करेक्ट आंसर हो जाएगा 1 पास्कल, ठीक है। ये हो जाएगा आपका ए आंसर, ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे डिटेल्स में देखेंगे यूनिट ऑफ स्ट्रेस। तो देखो यहाँ पे स्ट्रेस आपको पता है सिग्मा is equal to क्या होता है, सिग्मा is equal to होता है पी अपॉन ए, ठीक है, पी अपॉन ए होता है। तो यहाँ पे देखो न्यू स्ट्रेस जो होती है उसकी यूनिट क्या क्या होती है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होती है। एक पास्कल बराबर pascal second newton per metre square हो गया। एक किलो पास्कल होता है दस की घात ten to power three pascal और ten to three newton per metre square, and 1 mega pascal होता है ten to six pascal and ten to six newton per metre square, ठीक है। ये हो गई, इसके बराबर होता है। एंड गीगा पास्कल क्या होता है, जीपीए होता है गीगा पास्कल, इसका मतलब होता है ten to ten to power nine pascal, ठीक है, या फिर ten to power nine newton per metre square. और 6 हो गया तुम्हारा 1 kilogram force per centimetre square equal to होता है 9.8 newton into ten to four per metre square, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाएगी यहाँ पे, तो टोटल निकल के आती है वैल्यू 9.81 इंटू टेन टू फोर पास्कल, ठीक है। चलिए तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है unit of stress is SI unit. तो अभी हमने देखी थी यूनिट स्ट्रेस क्या होती है, kilogram per metre M M square, K S I, newton per metre square, K S C. क्या आंसर आएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये बी आपका यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सही है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे। Young modulus, Young modulus is defined as the ratio. देखिए हम सबसे पहले शुरुआत में पार्ट में इजी इजी क्वेश्चन जो बेसिक क्वेश्चन है वो कवर करने वाले हैं, ठीक है। और इस वीडियो में आपको बता दूं यहाँ पे सिर्फ थियोरेटिकली क्वेश्चन कवर करेंगे और numerical में एक अलग से बना रहा हूँ। देखिए numerical का देखो ये पार्ट बन रहा है, देखो वन टू थ्री जो मैंने आपको पार्ट बना रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये numerical यहाँ से कवर कर लेंगे और थियोरेटिकल यहाँ पे top 100 क्वेश्चन करेंगे तो थ्योरी, थ्योरी भी हमारी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको कुल मिला के, किसी भी एग्जाम में आप बैठोगे तो वहाँ से इस वीडियो को जब देख लोगे तो आपका रिवीजन पूरा हो जाएगा, ठीक है। चलिए, Young modulus is define as the ratio. तो यंग मॉडुलस क्या होता है भाई बताइए, क्या आंसर रहेगा? Volumetric stress and volumetric strain, lateral strain stress and lateral strain, longitudinal stress and longitudinal strain, shear stress and shear strain. क्या रहेगा भाई बताइए? तो देखो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई इसका, करेक्ट आंसर हो जाएगा longitudinal strain and longitudinal, longitudinal stress and longitudinal strain, ठीक है। तो ये सी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, यंग मॉडुलस। और अपना यंग मॉडुलस क्या होता है अभी, ई से डिनोट करते हैं इसको, ठीक है, ई से डिनोट करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, यंग मॉडुलस की वैल्यू जो होती है वो सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, स्टील की जो वैल्यू होती है वो होती है 200 से 220 के बीच में, एंड रॉट आयरन मतलब पिटवा लोहा होता है 190 से लेकर 200 के बीच में, कास्ट आयरन की वैल्यू होती है 100 से 160 के बीच में, कॉपर की जो होती है 90 से 110, एंड ब्रास की होती है 80 से 90, एंड एल्यूमिनियम की होती है 60 से 80, ठीक है। तो ये वैल्यू होती है यंग मॉडुलस की, जो काफ़ी बार एग्जाम में डायरेक्टली पूछी जाती हैं, ठीक है। चलिए, आ, हमारा जो स्टील का वो हो गया वो 210 ज़्यादातर माना जाता है, 210, ठीक है। आपने देखा होगा 210 या 220 लेते हैं स्टील का, तो सबसे ज़्यादा यूज होता है स्टील का। चलिए, तो बल्क मॉडुलस का, अ, फॉर्मूला क्या होता है? बल्क मॉडुलस के बराबर होता है direct stress upon volumetric stress, मतलब डायरेक्ट स्ट्रेस हो गया हमारा सिग्मा, ठीक है, और वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस हो गया डे-, डेल्टा वी अपॉन वी, ठीक है, ये चीज़ आ गई। चलिए तो देखते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, कह रहा है the ability of material to absorb energy in the elastic region is called. मतलब कह रहा है कि पदार्थ की प्रत्यास्थता क्षेत्र में ऊर्जा अवशोषित करने की क्षमता को क्या कहा जाता है। बहुत ही ईजी है भाई, क्या बोलेंगे, रेजिलेंस, ठीक है, <clears throat> रेजिलेंस बोलेंगे इसको, ये ध्यान रखना। और स्प्रिंग की जो प्रॉपर्टी होती है, जैसे मान लो हमारी स्प्रिंग है, स्प्रिंग है हमारी, ठीक है, तो इसमें कैसी प्रॉपर्टी होती है भाई, रेजिलेंस ही होती है, ठीक है, ये स्प्रिंग है, स्प्रिंग। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Strain energy store in body, strain energy store in body का फॉर्मूला जो होता है, when the load is gradually applied, जब हमारा, अ, लोड है वो ग्रेजुअली धीरे धीरे अप्लाइड होता है, ठीक है, तो इसका फॉर्मूला क्या बनता है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, यू बराबर sigma square upon two E into V, ठीक है। तो the proof resilience per unit volume of material is known as modulus of resilience. तो ये नोट में जो लिखा है पॉइंट, ये भी आपको तैयार करना है। The proof resilience per unit volume, प्रूफ रेजिलेंस जो होता है उसका पर यूनिट वॉल्यूम करेंगे आप, देखो क्या हो जाएगा हमारा, तो ये हो जाएगा of material known as modulus of resilience, ठीक है, ये ध्यान रखना मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस हो जाएगा यहाँ पे। तो sigma square upon two into V into V, तो ऐसे करोगे आप, वी से वी कट जाएगा, तो हमारा जो बचेगा फार्मूला वो ये बचेगा sigma square upon two E, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। चलिए देखो, नए जो वीडियो देख रहे होंगे उनको शायद नहीं समझ में आ रहा होगा, मतलब लेकिन जो लोग जैसे थोड़ा बहुत पढ़े लिखे हैं तो वो पढ़े पढ़े हो या नहीं हो, मतलब लेकिन थोड़ा सा समझदार हो, ठीक है। स्ट्रेन हम निकाल रहे हैं, एंड स्ट्रेन एनर्जी निकाल रहे हैं, स्टोर इन बॉडी, बॉडी पे हम निकाल रहे हैं स्ट्रेन एनर्जी। तो स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा, देखो याद तो करना पड़ेगा, E square upon U, U equal to होता है sigma square upon two into V, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, the unit of modulus of rigidity is the same as those of, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो होता है वो क्या होता है, फिर जी होता है, और जी बराबर होता है टाउ अपॉन फाइव। अब टाउ क्या है, सीयर स्ट्रेस होता है, फाई होता है सीयर स्ट्रेन, ठीक है। तो यहाँ पे मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी के जो सेम यूनिट है वो आपको बताना है, क्या क्या होगा भाई देख लेते हैं। Stress, pressure, modulus of rigidity, strain, force, pressure, stress, strain, pressure and stress, force and modulus of elasticity. क्या करेक्ट आंसर होगा बताइए, आपके हिसाब से क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा stress, pressure and modulus of elasticity, ठीक है, ये आंसर उसका हो जाएगा। स्ट्रेस होता है, प्रेशर हो गया और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, इन सभी की जो यूनिट होती है वो सेम होती है, ठीक है, ध्यान रखना। यूनिट मतलब तुम्हारी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये सब सेम होती है, इनकी यूनिट ध्यान रख लेना। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, the material which exhibits the same elastic property in all direction is called. बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है ये, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो same elastic property, same elastic property जो होगी वो कौन सा होगा, inelastic, homogeneous, isotropic and isentropic, ठीक है, ये दे रहा है। तो क्या आंसर रहेगा इसमें से? करेक्ट आंसर हो जाएगा आइसोट्रॉपिक मटेरियल, ठीक है, आइसोट्रॉपिक मटेरियल, तो कोई ये हो जाएगा सी ऑप्शन, आइसोट्रॉपिक मटेरियल, ठीक है। यहाँ पे एक एक मटेरियल को हम क्लियर कर लेंगे जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं हो आगे चल के, ठीक है। आइसोट्रॉपिक मटेरियल जो होते हैं वो क्या होते हैं, the material which have same elastic property, same elastic property होती है इन ऑल डायरेक्शन, ठीक है, जैसे आपको फिगर में भी दे रखा है, यहाँ पे एक कोई पॉइंट बना रखा है और सेम इलास्टिक प्रॉपर्टी यहाँ पे इस तरीके से दर्शा रहे हैं, ठीक है, शो करा रहे हैं। जैसे ई वन है और यहाँ पे ई ई वन है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी ई वन है, तो सेम इलास्टिक प्रॉपर्टी है ऑल डायरेक्शन में, तो इसको बोलेंगे आइसोट्रॉपिक मटेरियल। ठीक है, नेक्स्ट देखिए एनआइसोट्रॉपिक मटेरियल का क्या होता है, इसको बोलते हैं नॉन आइसोट्रॉपिक। ठीक है, इसमें कह रहा है the material which have different property in all direction. तो देखो डिफरेंट प्रॉपर्टी आपको दिख रही होंगी, कोई भी एक एक वो ले लो आप पॉइंट, ठीक है, और इस पॉइंट पे देखो ये यहाँ पे इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टी दिख रही होंगी। जैसे जैसे यहाँ पे ई टू है, यहाँ पे ई वन है, ठीक है, यहाँ पे ई थ्री है, तो डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टी हो गई कि नहीं, ठीक है, तो इसको एनआइसोट्रो एनआइसोट्रोपिक मटेरियल बोलेंगे। ठीक है, इस तरीके से हो गया। टाइप ऑफ मटेरियल में देखो होमोजीनियस मटेरियल कौन सा होता है, the material which have same property, same property in given direction, एक ही डायरेक्शन में और एक ही पॉइंट पे अगर हमारी सेम प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो हम बोलेंगे यहाँ पे होमोजीनियस मटेरियल। ठीक है, तो फिगर बन रहा है। और बाकी ऑर्थोट्रॉपिक होता है एक ओ है, ठीक है, यहाँ पे ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल क्या होता है, the material which have different elastic property, elastic property different होंगी इन परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा, ठीक है, लंबवत होगा, perpendicular direction is known as orthotropic material. जैसे आप देखो ये ऐसे कोई पॉइंट बना रखा है इस तरीके से और इस तरीके से, यहाँ पे ई वन है, यहाँ पे ई टू है, तो समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चार पांच मटेरियल की ये डेफिनेशन है तो याद कर लो आप, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं डायरेक्टली, जब जो कोई एग्जाम दे रहा होगा उसको पता होगा। चलिए तो भाई सभी लोग से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, एक वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है। बहुत मेहनत से ये पीडीएफ मैंने बनाया, उस पीडीएफ का देखो टारगेट रखता हूँ मैं आपको, यहाँ पे देखो क्लियर बात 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 बता दूँ, मैं टारगेट रखता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे जो लाइक का देखो 500 लाइक, ठीक है, ज़्यादा टारगेट तो नहीं है, 500 लाइक का, ठीक है। ये तो इस वीडियो की पीडीएफ का टारगेट है, 500 लाइक आ जाएंगे तो मैं इस वीडियो की पीडीएफ है वो टेलीग्राम पर डाल दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। उसके बाद क्या है कि हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है वो बीस ट्वेंटी के सब्सक्राइबर का है, ठीक है, ट्वेंटी के सब्सक्राइबर का है। तो प्लीज़ सभी लोग हेल्प करिएगा इस चैनल को ग्रोथ कराने के लिए, मैं पूरी कोशिश करता हूँ जहाँ तक है, ठीक है। कोई फालतू की वीडियो नहीं बनाता हूँ मैं। आपको लगता होगा एक कल मैंने बार का एक वीडियो बना दिया, उसमें मुझे एक बंदे ने इस तरीके से जवाब दिया कि मैं सोच रहा था कि मतलब मतलब स्टूडेंट के लिए कुछ भी करो और इस तरीके से मतलब स्टूडेंट जवाब देते हैं, ठीक है। अगर मुझे व्यू बनाने होते तो मैं आपको मैकेनिकल का चैनल क्यों बनाता, आपके लिए पढ़ाता क्यों इतनी मेहनत करके। उल्टा सीधा भी तो बना सकता था, मेरे अंदर दिमाग है, ऐसी बात नहीं है, तो आ, कुछ उल्टा सीधा बना सकता था मैं। क्या करना है, व्यू तो दिखाना है, पैसे कमाने हैं। कितना पैसा कमा रहा हूँ मैं, कुछ भी नहीं कमा रहा, कितने व्यू आते हैं? कुछ नहीं, एक हज़ार दो हज़ार बस मुश्किल से। इतने में, इतने में कितना रुपया कमा लें, सत्तर अस्सी रुपये मुश्किल से, पचास रुपये क्या मिल जाता है उससे, ठीक है। तो मैं देखो चैनल मैंने बनाया है तो आप लिए बनाया है, तो आप इसको ग्रोथ करवाइए, बस मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। जो आपको चाहिए वो आपको यहाँ पे मिलेगा, मैकेनिकल से रिलेटेड अभी मिलेगा। ट्वेंटी के सब्सक्राइबर होने के बाद हम इस पर कंप्यूटर साइंस का वीडियो स्टार्ट कर देंगे, फिर उसके बाद ऐसे ऐसे करके अलग अलग तरीके के, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो यहाँ पे हम देखेंगे next question, if unconstrained steel bar is heated uniformly there is developed. तो अनकंस्ट्रेंड बार है, इसको मतलब कोई भी मतलब इसको क्या कर रहा है, यहाँ पे मैं आप, आपको बता दूँ, कोई भी जैसे एक बार है, ठीक है, ये बार है और यहाँ पे इसको हीट करा जा रहा है, हीट क्यों, ठीक है, कोई भी सपोर्ट नहीं है इसमें, तो सपोर्ट ही नहीं है तो इसमें क्या होगा, नो स्ट्रेस होगा, ठीक है, कोई भी सपोर्ट नहीं होगा तो नो स्ट्रेस होगा। चलिए आगे देखिए, thermal stress and strain, thermal stress and strain में आपको पता होगा थर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, तो थर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला ई अल्फा टी, ठीक है, ये हो गया एक फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला क्या हो गया, दूसरा फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ पे लंबाई में चेंज इन लेंथ, क्या होता है, चेंज इन लेंथ का जो होगा अल्फा एल इंटू, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं, ठीक है, यहाँ पे चेंज इन लेंथ, ठीक है, ये हो गया। स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, स्ट्रेन का फुल फॉर्मूला हो जाएगा अल्फा डेल्टा टी, ठीक है। तीन फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये थर्मल स्ट्रेस हो गया तुम्हारा, ठीक है, रेखीय प्रसार गुणांक और डेल्टा टी टेम्परेचर हो जाएगा। तो यहाँ पे ये फॉर्मूले तीनों इंपॉर्टेंट है, वो याद रखना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे देखो आप लोग, आपको देख रहा होगा कि कोई भी मतलब यहाँ पे सपोर्ट नहीं है, पहले वाले केस में, पहले वाले केस में कोई भी सपोर्ट नहीं तो नो स्ट्रेस होगा। दूसरे वाले देखो क्या है यहाँ पे, दूसरा वाला है कंप्रेसिव स्ट्रेस होगा, ठीक है, तो यहाँ पे कंप्रेसिव स्ट्रेस का फॉर्मूला हो जाएगा माइनस का अल्फा डेल्टा टी, ठीक है। और तीसरे वाले में क्या है, टेंसाइल लग रहा है तो टेंसाइल स्ट्रेस हो जाएगा, टेंसाइल स्ट्रेस का फॉर्मूला जो होता है अल्फा डेल्टा टी ई होता है, ठीक है, ये चीज़ हो गई बस। आगे देखते हैं question number eight, the impact strength of a material is index of its, मतलब एक सामग्री की संघात शक्ति उसके सूचक है। क्या आंसर रहेगा, करेक्ट आंसर बताइए। करेक्ट आंसर हो जाएगा टफनेस, ठीक है, टफनेस इसका आंसर हो जाएगा A answer, impact strength of material is index of, तो टफनेस हो जाएगा। आगे देखते हैं टफनेस होता है क्या है एक्चुअली में। देखो it is the property of material by virtue of which is a material absorb maximum amount of energy before fracture. मतलब एक ऐसा मटेरियल जिसमें क्या है कि फ्रैक्चर होने से पहले वो बहुत ज़्यादा एनर्जी मतलब एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो इसको हम टफनेस बोलेंगे, ठीक है। एक तो डेफिनेशन ये हो गई। दूसरी डेफिनेशन की बात करेंगे, it is the property of material to resist fracture due to high impact load like hammer blow. जैसे कोई भी मतलब मटेरियल पे आप अगर हैमर मारते हो या फिर, तो यहाँ पे क्या है, ये मटेरियल टू रेजिस्ट फ्रैक्चर, मतलब फ्रैक्चर को रेजिस्ट करता है due to impact load. Impact का मतलब हो गया एकदम से लोड लगाते हैं, उसको इम्पैक्ट लोड बोलते हैं, ठीक है। टफनेस ऑफ मटेरियल, अगर toughness of material decrease, decrease करोगे टफनेस तो when it is a heated, मतलब जब हम इसको हीट करते हैं तो मटेरियल क्या होता है, टफनेस होती है वो डिक्रीज होती है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई। तो यहाँ पे ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर जिसको बॉडी को ठंडा करोगे तो कूल करोगे तो बॉडी की टफनेस होगी वो इंक्रीज होगी, ठीक है। ऐसे भी आता है क्वेश्चन। दो एग्जाम्पल यहाँ पे ले रहे हैं, जैसे ग्लास है, एक तो ग्लास हो गया, एक वुड हो गया। ग्लास पे आप पाँच किलोग्राम का, फाइव किलोग्राम का स्टोन डालोगे और फाइव किलोग्राम का वुड पे डालोगे, तो आपको पता है कि glass break but glass break हो जाएगा, ठीक है। Wood is absorb maximum energy of a stone load, ठीक है, समझ में आ गया। वुड क्या करेगी, वुड पे अगर तुम पाँच किलो का पत्थर डालोगे और पाँच किलो का पत्थर डालोगे तो वो क्या है, एब्जॉर्ब एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेगा एकदम से, टूटेगी नहीं, वुड वुड होगी, लकड़ी होगी, वो टूटेगी नहीं, ग्लास टूट जाएगा। देखो तो ये एक एग्जाम्पल है इसका। चलिए, तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ तो यहाँ पे अगर कहूँ तो टफनेस इसकी है, toughness is greater than wood, ठीक है, एज कंपेयर टू ग्लास। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे, the impact test is done to test material. Impact test जो होता है वो किसके लिए होता है बताइए, ductility, strength, toughness and hardness. Question number nine का आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है, टफनेस, टफनेस हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बी का आंसर, नाइन का आंसर बी हो जाएगा टफनेस। तो यहाँ पे देखो दो टेस्ट आपने पढ़े होंगे, बहुत ज़्यादा आते हैं। एक तो चार बी टेस्ट आता है जो कि टफनेस को मेजरमेंट करने के लिए होता है, ठीक है, और एक ब्रिनेल टेस्ट होता है वो हार्डनेस, हार्डनेस की जो मेजरमेंट होती है वो ब्रिनेल टेस्ट से होती है। तो ये कुछ टेस्ट हैं, इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, hardness test to measure by, तो ब्रिनेल टेस्ट, चार बी टेस्ट, ऐसे करके टेस्ट लिखे होते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। एक टेस्ट और मैं आपको बता रहा हूँ क्या होता है, इरिशन, E R I C H S E N, नया क्वेश्चन है, देखो E R I C H S E N, ये किसके लिए होता है? कपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ cupping test, C U double P I N G, cupping test, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, रीसेंट टेस्ट, तो ये ध्यान रख लेना। आ, बाकी आगे देखते हैं। और डक्टिलिटी टेस्ट होता है ये एक तरीके का, क्या होता है? डक्टिलिटी, ठीक है। कपिंग का मतलब हो गया डक्टिलिटी। आपने कपिंग अभी मैं नेक्स्ट कराऊंगा आपको, तो यहाँ पे लिख दे रहा हूँ डक्टिलिटी, ठीक है, D U C T I L I T Y, ductility के लिए होता है, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। चलिए रिजन टेस्ट, तो तीन टेस्ट मैंने करा दिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आते हैं एग्जाम में। The Poisson ratio of cast iron is, तो पॉइजन रेशियो कास्ट आयरन के लिए सीधे पूछ लिया जाता है कितना होता है, zero point two seven, zero point two nine, zero point three, ये आए हुए क्वेश्चन है सारे, जितने भी क्वेश्चन है वो आए हुए हैं, ठीक है। तो Poisson ratio of cast iron के लिए यहाँ पे ये होगा जीरो पॉइंट टू सेवन, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे पॉइजन रेशियो जो होता है वो क्या होता है, देखो म्यू से और वन अपॉन एम से डिनोट करते हैं और इसकी कोई भी यूनिट नहीं होती, ठीक है, यूनिट कोई भी नहीं होती। Lateral strain upon longitudinal stress होता है, lateral strain upon longitudinal strain, strain, ठीक है। लेटरल स्ट्रेन तो आपको आपको पता होगा, ठीक है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो होता है वो लेटरल स्ट्रेन हो गया। डेल्टा यहाँ पे डेल्टा डी अपॉन डी या फिर डेल्टा बी अपॉन बी, इस तरीके से करेंगे लेटरल स्ट्रेन हो जाएगा वो। और डेल्टा एल अपॉन एल करेंगे लंबाई के अकॉर्डिंग, तो डेल्टा एल अपॉन एल हो जाएगा, उसको बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। तो कांस्टेंट होता है लेटरल स्ट्रेन। यहाँ पे यहाँ पे जो वैल्यू होती है पॉइजन रेशियो की वन वन अपॉन थ्री से लेके वन अपॉन फोर के बीच में होती है। जो इसको अगर सॉल्व करा जाएगा तो जीरो पॉइंट थ्री थ्री से लेके जीरो पॉइंट टू फाइव के बीच में होती है पॉइजन रेशियो की वैल्यू हमेशा, ठीक है, ऑलवेज। तो यहाँ पे देखते हैं the value of Poisson ratio ratio of material, ठीक है, पॉइजन रेशियो ऑफ मटेरियल। तो स्टील के केस में कितना होता है भाई, स्टील के केस में तो जीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर zero point three three, cast iron में होता है जीरो पॉइंट ट्वेंटी थ्री से लेकर जीरो पॉइंट सत्ताईस, कॉपर में होता है जीरो पॉइंट थर्टी वन से लेकर जीरो पॉइंट थर्टी फोर, ब्रास में होता है जीरो पॉइंट बत्तीस से लेकर जीरो पॉइंट फोर टू, एल्यूमिनियम में होता है जीरो पॉइंट थ्री टू से लेकर जीरो पॉइंट थ्री सिक्स, कॉन्क्रीट में होता है zero point zero eight zero eight two लेकर zero point one eight and rubber में होता है जीरो पॉइंट फोर फाइव से लेकर जीरो पॉइंट फाइव जीरो। तो ये भी एक पॉइजन रेशियो, इसमें से एक क्वेश्चन और बन जाता है, the value of more value of Poisson ratio, इस तरीके से स्टील, कास्ट आयरन, कॉन्क्रीट और रबर, इस तरीके से अगर आपको दे दिया है तो मोर वैल्यू, सबसे ज़्यादा वैल्यू किसकी होगी, रबर की, ठीक है। इस तरीके से भी क्वेश्चन आते हैं, तो जीरो पॉइंट फोर फाइव से लेकर जीरो पॉइंट फाइव जीरो इस तरीके से क्वेश्चन हो गया। चलिए क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है। According to Poisson ratio what will be the ratio Young modulus E to shear modulus G and Poisson ratio, Poisson ratio यहाँ पे हो गया तुम्हारा म्यू, ठीक है। अनुसार यहाँ पे क्या रहा है, यंग मॉडुलस ई से आ, इसका रेशियो क्या होगा, ठीक है भाई, क्या आंसर होगा इसका, करेक्ट आंसर बताइए।
देखो आप, आपने एक क्वेश्चन पढ़ा होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे जैसे मान लो कि ई बराबर two G one plus mu होता है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, जिससे समझ में आ जाए, वो साफ कर दूँ। ई बराबर two G one plus mu होता है, ठीक है। और ई अपॉन अगर आप जी करोगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, टू वन प्लस म्यू, तो ई अपॉन जी, ठीक है। तो, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कैसे है हमारा ई अपॉन जी, ठीक है। तो टू ये वाला हमने जो निकाला है वो देखो क्या हो जाएगा, ये वाला, ठीक है, बी आंसर हो जाएगा टू वन प्लस म्यू, ठीक है। आगे देखते हैं, अब आगे जो भी पॉइजन रेशियो से रिलेटेड है ये तो हो गया है। अब देखिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो फॉर्मूले में जो करा रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले भी मैं करा चुका हूँ, मतलब कि ये थोड़ा सा अच्छी तरीके से लिखा हुआ है। देखिए एक फार्मूला हमारा ये है ई बराबर two G one plus mu, ठीक है, जो कि रिलेशन होता है अपना, ठीक है। उसके बाद देखिए इसी से रिलेटेड जो ये बनता है two G one upon one plus one upon M, क्योंकि म्यू बराबर जो होता है पॉइजन रेशियो, उसको हम वन अपॉन एम भी लिख सकते हैं, तो ये भी एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। दूसरा होता है ई बराबर थ्री के वन माइनस टू म्यू, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं थ्री के one minus two upon M, ठीक है। तीसरा होता है ई बराबर nine K G upon three K plus G, G है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, ठीक है, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो डायरेक्टली फार्मूला पूछा गया था ई एस सी में, आई आई ई एस में, ठीक है, टू थाउजेंड एट में। और इसके बाद अगर इस पहले वाले को कन्वर्ट किया जाए तो इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, जो कि आपको ये भी दिया रखा है एग्जाम में, ठीक है। दूसरे वाले को, दूसरा वाला जो है अभी देखो साफ कर दे रहे हैं, ठीक है, सारी चीज़ों को। हाँ, दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एम ई के बराबर M E upon three M minus two, ठीक है। तो ये सारे फॉर्मूले हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम के लिए, तो इनको स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, या फिर कहीं लिख लेना इसको, ठीक है। ये रिलेशन है ई, जी और म्यू में, ठीक है, और के में, के है तुम्हारा बल्क मॉडुलस। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following material is most elastic, तो कौन सा इलास्टिक होगा भाई, स्टील, ठीक है, ध्यान रखना रबर, ब्रास, प्लास्टिक और स्टील। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पे स्टील हो जाएगा, ठीक है, बहुत बार क्वेश्चन पड़ा होगा, स्टील, डी आंसर हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पे हम मटेरियल रखते हैं, यहाँ पे यंग मॉडुलस रखते हैं। तो देखो आपको माइल्ड स्टील की वैल्यू पता है कि 210 होती है, रॉट आयरन की 190 मैं करा चुका हूँ, कॉपर की होती है 110 से 120, और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की होगी यहाँ पे 70, 70, और ब्रास की होगी 96 से लेके वन वन टेन तक, 110 तक, ठीक है, किलोमीटर पर एम एम स्क्वायर और जी पी ए। चलिए यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 13 का factor of safety is the ratio of, factor of safety क्या होता है, ये बार्क में पूछा गया था एक, ठीक है।
BARC में आया था ये अभी एग्जाम में। तो factor of safety is the ratio. Factor of safety होता है, क्या होता है भाई, yield stress upon working stress, tensile stress upon working stress, bearing stress upon working stress and bearing stress upon yield stress. तो करेक्ट आंसर है yield stress upon working stress, ठीक है। एल, ए आंसर इसका हो जाएगा yield stress upon working stress. चलिए ये हो जाएगा हमारा फैक्टर ऑफ सेफ्टी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आता है क्वेश्चन, आपको याद कर लेना है। तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी डायमेंशन मतलब डायमेंशन लेस होता है, मतलब इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, ठीक है। इफ मटेरियल, मटेरियल में देखो जैसे ये सी, आपको ये पता होगा, ये तो स्ट्रेस होता है और ये होता है शियर स्ट्रेस। तो स्ट्रेंथ शियर, शियर जो स्ट्रेस होती है वो स्ट्रेंथ से ज़्यादा होनी चाहिए और शियर स्ट्रेस होती है वो भी स्ट्रेंथ से ज़्यादा होनी चाहिए। तो फेलर विल टेक प्लेस, ठीक है, इस केस में फेलर विल टेक प्लेस यहाँ पे होता है। एंड फैक्टर ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला जो होता है इस तरीके से भी बनता है, factor of safety is equal to strength upon design stress, ये जो होती है अपॉन नीचे परमिसिबल या फिर अलाउेबल स्ट्रेस होती है, ठीक है। इस तरीके से फॉर्मूला भी बनता है। देखो अभी दूसरा फॉर्मूला ये गया, तो तीन फॉर्मूले एक तरीके के ही हैं, मतलब फेलर स्ट्रेस हो गया, आ, उसके अपॉन में परमिसिबल या फिर अलाउेबल स्ट्रेस होता है, ठीक है। ये तीनों फॉर्मूले आपको तैयार कर लेने हैं, क्योंकि देखो मैं आपको हर तरीके का क्वेश्चन कराना चाहता हूँ कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा कैसे जाता है, ठीक है। बहुत सारे लोगों को सब रट लेते हैं। अभी अभी एक क्वेश्चन देखो, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्रैक्चर का आएगा, उसमें एक कमेंट ने किया था बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है सर, ये क्या करवा रहे हो आप, ठीक है, मैं सही है। अभी देखना आगे आएगा, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट आगे चलो, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फोर्टीन देखिए, moment of inertia of a circular area whose diameter d about axis perpendicular to the area passing through its centre is given by. तो यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है, सर्कुलर शाफ्ट, सर्कुलर एरिया, ठीक है, शाफ्ट की बात हो रही है, तो क्या होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए, pi d four upon sixty four हो जाएगा, ठीक है, ये आंसर इसका हो जाएगा pi d four upon sixty four, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया सारे देख लेते हैं कि क्या क्या केस में बनते हैं। शाफ्ट के केस में देखेंगे, यूनिट क्या होती है, एम एम की पावर फोर, ठीक है। के होता है radius of gyration, radius of gyration होता है। एंड यहाँ पे शाफ्ट के केस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो लेंगे हम I X X, X X का मतलब हो गया X X direction, Y Y हो गया वाई वाई डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स एक्स और डायरेक्शन दिखा दिए मैंने, तो ये फॉर्मूला जो बन जाएगा हमारा वो ये बन जाएगा दोनों केस में, एक्स एक्स डायरेक्शन में या फिर Y Y, pi d four, pi d की पावर फोर अपॉन सिक्सटी फोर, ठीक है। ये तो पहला फॉर्मूला का। दूसरा फॉर्मूले की बात करेंगे section modulus, section modulus of circular shaft. तो सेक्शन मॉडुलस जो होता है वो जेड बराबर आई अपॉन बाई होता है, ये तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, आई अपॉन बाई है। और बाई बराबर आपको पता होना चाहिए, बाई बराबर होता है आपका डी बाई टू, ठीक है। तो आई बराबर तो हमको पता है pi D four upon sixty four होता है, और बट्टे में अपॉन में डी बाई टू कर दोगे तो आपका ये डायरेक्टली सॉल्व करोगे ना तो आपका ये निकल आएगा बाद में, ठीक है। ये सब मैंने प्रोसेस दिखा दिया है सॉल्व करके, ठीक है। तो जेड बराबर सेक्शन मॉडुलस का फॉर्मूला पूछा जाए आपको सर्कुलर शाफ्ट के लिए, तो जेड बराबर होगा pi D cube upon thirty two, ठीक है, ये हो जाएगा। तीसरा फॉर्मूला जो इंपॉर्टेंट है वो polar, polar moment of inertia. Polar moment of inertia क्या होता है, जे बराबर I X X plus I Y Y, plus कर रखा है दोनों को, तो दोनों को अब आई का हमें तो पता है moment of inertia of circular shaft क्या होता है, pi D four upon sixty four होता है, plus pi D four upon sixty four, दोनों को जोड़ोगे ना आप, आप फ्रैक्शन लोगे तो हमारा जो आ जाएगा वो जे बराबर हो जाएगा pi D four upon thirty two, जो होता है polar moment of inertia, J से डिनोट करते हैं, ठीक है। तीसरा फॉर्मूला हो गया। चौथा फॉर्मूले की बात करेंगे पोलर मॉडुलस, तो पोलर मॉडुलस होता है जे अपॉन आर. अब जे तो हमने अभी निकाला था pi D four upon thirty four, ठीक है, और आर बराबर क्या होगा डी बाई टू, ठीक है, आर बराबर क्या हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा हमारा डी बाई टू, ये तो रेडियस है तो डी बाई टू, तो I X S plus I Y Y मतलब हो गया हमारा pi D four upon thirty two जो हमने निकाल चुके हैं, अपॉन डी बाई टू करोगे तो आपको फॉर्मूला जो बन जाएगा Z P upon Z P is equal to ये हो जाएगा pi D cube upon sixteen, जो कि polar modulus of circular shaft है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो चार फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है। एक पांचवा फॉर्मूला देखो क्या है, फाइव पांचवा फॉर्मूला है टाउ मैक्सिमम। मैक्सिमम टाउ निकालोगे तो sixteen T upon pi D cube होता है, ठीक है। Shear stress, maximum shear stress का फॉर्मूला क्या होता है शाफ्ट के केस में sixteen T upon pi D cube, तो याद रखना इसको, मैंने न्यूमेरिकल में भी आपको कराया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, मैच द फॉलोइंग, मैचिंग करनी है कुल मिला के, ठीक है। तो यहाँ पे ए बी सी डी लिखा हुआ है और यहाँ पे वन टू थ्री, तो मैचिंग करनी है भाई, क्या करेंगे, Young modulus shear strain, modulus of rigidity normal strain, bulk modulus transverse strain and Poisson ratio volumetric strain. क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, देखो ए का तो हमारा ए का हो जाएगा दूसरा, ठीक है, यंग मॉडुलस होता है वो दूसरे में हो जाएगा, बी का हो जाएगा वन, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी होता है सी एस स्ट्रेन, ठीक है, सी का हो जाएगा और सी का हो जाएगा चौथा और डी का हो जाएगा तीसरा, तो क्या हो जाएगा आंसर ए दो, ए का दूसरा, आ, यहाँ पे करेक्ट आंसर सी, ठीक है, दो एक चार तीन, तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है इसका। चलिए मैचिंग करिए, which of the following is a dimensionless quantity. Dimensionless का मतलब हो गया, डायमेंशनलेस का मतलब कोई भी इसकी यूनिट नहीं है, ठीक है, कौन से की नहीं है भाई, पॉइजन रेशियो की, ठीक है, पॉइजन रेशियो की जो कोई भी यूनिट नहीं होती है। पॉइजन रेशियो क्या होता है, म्यू और बराबर वन अपॉन एम बी होता है, ठीक है, lateral strain upon longitudinal strain, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर कितना था, सिक्सटीन, सेवनटीन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है। देखिए which formula correct depth depth the elongation is a composite body, निम्न में से कौन सा सूत्र एक संयुक्त संयुक्त मतलब प्रसरण कोण को दर्शाता है। तो आपको पता है कि आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा डेल्टा एल अपॉन एल, ठीक है। यहाँ पे जैसे सी एस अपना वो होता है ना <clears throat> चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला, चेंज इन लेंथ क्या होता है, delta L upon P L over E E, ये तो होता है ना चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला, ये हो गया ना। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ये पहला वाला ही हो जाएगा, ठीक है, पहला वाला हो जाएगा करेक्ट आंसर, क्योंकि डेल्टा एल पी अपॉन, जैसे हमारी शाफ्ट अलग अलग जुड़ी है तो L one upon A one plus L two upon A two, बहुत सारे मतलब आपने न्यूमेरिकल करे होंगे इस तरीके के, तो इस तरीके से सॉल्व होता है। चलिए दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, विकृति पर निर्भर नहीं करता, चलो हटाओ इसको, ये क्या है, which of the following shown on the correct graph for stress strain curve for ideal elastic strain hardening material. तो हार्डनिंग मटेरियल के लिए आपको एक सही आपको स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का एक सही आपको वक्र बताना है, कर्व बताना है, इसमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा बताइए। क्वेश्चन नंबर एटीन का बताइए, तो आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा आपका। जो कर्व है वो इस तरीके से बना हुआ है, जो मैं आपको बता दे रहा हूँ जूम करके इस तरीके से, ठीक है, ये ई है और ये स्ट्रेस है, ठीक है। अब जो कर्व है वो मैं आपको क्लियर बता दूं, देखो लीनियर इलास्टिक मटेरियल सीधे सीधे पूछ ले जाते हैं, अब तो फिगर वाले क्वेश्चन भी आने लगे हैं, तो अब मैं यहाँ पे क्लियर कर लूँ, ठीक है। Linear strain linear elastic material के लिए ये वाला कर्व बनेगा, रिजिड मटेरियल के लिए ये वाला कर्व बनेगा, रिजिड मटेरियल स्ट्रेन, ये हमारी सिग्मा आपको पता है स्ट्रेस होती है, और ये होगी हमारी स्ट्रेन, ठीक है, तो ये चीज़ होगी। परफेक्ट प्लास्टिक और नॉन स्ट्रेन हार्डनिंग के लिए ये वाला बनेगा, इलास्टो प्लास्टिक और विस्को प्लास्टिक के लिए ये वाला बनेगा, ठीक है, तो ये हो गए। और नॉन लीनियर इलास्टिक के लिए आप कौन सा बनेगा, ये वाला, ठीक है। तो ये फिगर है ना, वो थोड़ा सा लिख लेना कॉपी में कि इस तरीके से बनेगा, डायरेक्टली आएगा तो कर देना, क्या दिक्कत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, बहुत बड़ा वीडियो बन सकता है, ठीक है, तो थोड़ा सा सब्र करना, क्योंकि देखो अच्छा कंटेंट कराने में टाइम लगता है हमेशा, ठीक है, ये चीज़ समझ लीजिए। और स्पीड मोड में देखना है तो आप स्पीड बढ़ा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, यूट्यूब पे फीचर्स है ना सारे स्पीड बढ़ाने के लिए। There is a for a brittle material, एक भंगुर सामग्री के लिए होता है, तो देखो आपको बता दूं भंगुर सामग्री के लिए कोई भी प्लास्टिक जोन नहीं होता, नो प्लास्टिक जोन, ठीक है। अगर ब्रिटल मटेरियल जैसे मान लो शीशा है आपका, ठीक है, मिरर है, तो उसमें कोई भी प्लास्टिक जोन नहीं होगा, मतलब उसमें थोड़ी सी भी प्लास्टिसिटी नहीं होगी, there is no plastic zone, ठीक है, जीरो प्लास्टिक होगी, तो ध्यान रख लेना, नो प्लास्टिक जोन। तो बी आंसर इसका हो जाएगा नो प्लास्टिक जोन, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको एक कुछ कंडीशन बता दे रहा हूँ, जैसे मान लो some material force act on it, जैसे लाइक ग्लास, China ware E T C when some external force act in a, force act on it falls by rupture. मतलब कहने का मतलब ये है कि जैसे ब्रिटल मटेरियल होता है, जैसे ग्लास है या फिर चाइना वॉल्स हैं, ठीक है, इस तरीके से बोल रहा हूँ। तो इसमें अगर एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे तो ये एक तरीके का रैप्चर हो जाएगा, मतलब एकदम चटक जाएगा, हमने देखा होगा ग्लास, ठीक है। तो ब्रिटल मटेरियल के केस में क्या होता है कि प्लास्टिक डिफॉर्मेशन ज़ीरो होती है, ठीक है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन होगी वो ज़ीरो होगी, मतलब उसमें नेक भी प्लास्टिसिटी होएगी नहीं। तो टेंशन के केस में अगर कोई भी बॉडी है उसको अगर हम खींच रहे हैं ब्रिटल मटेरियल को तो वो नब्बे के एंगल पर टूटेगा, ठीक है, नाइन्टी। फेलर क्या होगा एट ए नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो failure due to principal stress, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ब्रिटल मटेरियल अगर फेलर होगा तो ड्यू टू प्रिंसिपल स्ट्रेस पर होगा, ठीक है। ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जब इस वीडियो को देख लोगे, जब आप क्वेश्चन करोगे तो आपको पता चलेगा हाँ सर ने क्वेश्चन कराए थे, तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। यहाँ पे देखिए डक्टाइल मेटल के केस मैंने आपको एक क्वेश्चन भी कराया था, ठीक है। डक्टाइल मेटल के केस में जो शेप बनता है वो कप एंड कॉन बनता है, जो आपको दिख रहा होगा जब इसको खींचा गया है, पहला केस ये है, दूसरा वाला केस ये है, तो इसको जब खींचा गया तो ये वाला जो यहाँ पे देखो इस तरीके के कप एंड कॉन बन रहा है, ठीक है। इसको हटा रहा हूँ मैं। तो फेलर जो होता है वो क्या होता है, फेलर कंप्रेशन फेलर जो होता है वो फेलर प्लेन, कंप्रेशन अगर इसको करोगे तो फेलर प्लेन होगा 90 डिग्री पे, ठीक है। और बाकी इसको टेंसिल करोगे तो आपको फेलर होगा 45 डिग्री पे होगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो याद रखना ये material can be drawn in a wire, और हम मटेरियल को वायर की फॉर्म में अगर ड्रॉन करते हैं, खींचते हैं, ठीक है, तो वो डक्टाइल मटेरियल हो जाता है, ठीक है, समझ में आ गई। तो ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए यहाँ तक। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, which of the following is a correct option for validation of Hooke's law is simple tension. बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा आता है। तो हुक्स लॉ क्या होता है अभी, लिमिट ऑफ क्या हो जाएगा यहाँ पे, लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी, ठीक है, समानुपाती सीमा। तो आपको पता होगा कि हुक्स लॉ जो होता है, यहाँ पे कर लेते हैं, हुक्स लॉ, हुक्स लॉ जो होता है it is state when when material is loaded, जब मटेरियल लोडेड होता है with in elastic limit stress is directly proportional to the strain. तो देखो यहाँ पे मैं लिख रहा है स्ट्रेस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन होता है, और stress is equal to E into E क्या कर रखा है मैंने, जब हम is equal to लगाएंगे तो यहाँ पे ई जो है वो यंग मॉडुलस है जो कि कांस्टेंट है एक, ठीक है। तो सिग्मा is equal to यहाँ पे क्या रखा मैंने, पी अपॉन ए, और ई तो है ही, और ई बराबर जो होता है स्ट्रेन बराबर डेल्टा एल अपॉन एल होता है। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका ये फॉर्मूला बन जाएगा यहाँ पे delta L equal to P L P L over E A, ठीक है। तो ये सबको पता होगा कि किस तरीके से ये फॉर्मूला बनता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये चीज़ होगी। बाकी ये नोट में जो लिखा है वो पढ़ लो, Hooke's law is valid up to proportional limit, ठीक है, ये चीज़ें हो जाएंगी। तो चलिए ये क्वेश्चन आया हुआ है, बाकी यहाँ पे हाँ ठीक है, प्रोपोर्शनल लिमिट हो गया। चलो तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
Question number 21, the property of a material to regain its original shape after deformation when the external force are removed is. जब बाहरी ताकतों को हटाने, हटाते हैं तब सामग्री का गुण उसके द्वारा विरूपण के बाद अपने मूल आकार में दोबारा आ जाता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? ऐसी कोई प्रॉपर्टी जिसमें आपने जैसे रबड़ को खींचा, रबड़ है, छोटी सी एक रबड़ होती है, उसको आप खींच रहे हो तो क्या होता है, वो, वो खिंच जाती है। उसके बाद जब फोर्स हम हटा देते हैं तो अपनी पोजीशन पर वापस आ जाती है। इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे क्या बताइए, इलास्टिसिटी, ठीक है, इलास्टिसिटी बोलेंगे। प्लास्टिसिटी क्या होती है? प्लास्टिसिटी जैसे आपने फोर्स लगाया तो वो खिंचती चली जाती है फोर्स की डायरेक्शन में, ठीक है, वो अपनी पोजीशन में वापस नहीं आती है, तो उसको हम बोलेंगे प्लास्टिसिटी। और इलास्टिसिटी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए तो देखिए क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, the value of Poisson ratio depends on. तो पॉइजन रेशियो जो वैल्यू होती है वो किस पर डिपेंड करती है बताइए, क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? Material of the test specimen, ठीक है, यही आंसर इसका हो जाएगा, material of the test specimen, ये आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, प्रूफ स्ट्रेस, प्रूफ स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा बताइए? It is the states, proof stress का जो फॉर्मूला जो हो जाएगा यहाँ पे होगा it, uh, is that which will cause of specified permanent deformation in the material of usually zero point zero one percent of less, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। आगे देखते हैं, modulus of rigidity is define as a ratio, ये बार्क में पूछा गया था अभी तक, ठीक है, अरे सही से लिखते हैं, BARC, B A R C, BARC में भी आया था ये क्वेश्चन। देखो ये क्वेश्चन जो है वो सारे आए हुए हैं किसी ना किसी एग्जाम में, रेलवे जेई का क्वेश्चन होगा या फिर एसएससी जेई का क्वेश्चन होगा, सब मिक्स क्वेश्चन मैंने कराए हैं ढूंढ ढूंढ के, ठीक है। अभी 50 क्वेश्चन है इसमें, 50 क्वेश्चन का वीडियो और आगे रहेगा, और न्यूमेरिकल मैं आपको करा ही रखा हूँ, ठीक है, मैं न्यूमेरिकल करा ही रहा हूँ। जहाँ तक न्यूमेरिकल के 3 वीडियो मैंने बना दिए, और भी न्यूमेरिकल है। न्यूमेरिकल को कैसे सर्च करोगे आप, वीडियो में जाना, आ, som numerical by mrk study, ये सर्च करना आपको मिल जाएगा वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी आपको पता है, जी बराबर क्या होता है, जी बराबर मैं आपको बता चुका हूँ टाउ अपॉन फाइव होता है, ठीक है। तो shear stress, shear stress upon shear strength, तो ये आंसर हो जाएगा <coughs> sorry, shear stress upon shear strength, ठीक है, ये चीज़ हो गई। चलिए तो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी अब तो देखो सी जी एन से, अब सबसे मेन चीज़ होती है कि डिनोट किससे करते हैं, सी से भी करते हैं, एन से भी करते हैं, जी से भी करते हैं। तो shear stress upon shear strength ये होगा, ठीक है, ये फॉर्मूला इसका लिखा हुआ है टाउ अपॉन फाइव। तो modulus of rigidity associated with the change in the shape of the body, और यंग मॉडुलस होता है change in the length of the body. तो दोनों के केस में अलग-अलग केस है, ठीक है। तो शेप ऑफ द बॉडी की बात करें तो यहाँ पे मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी होगा, और यंग मॉडुलस के केस में होगा change in length of the body, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, which of the following statement is correct.
देखते हैं भाई, the stress is pressure per unit area, the strain is express in M M, Hooke's law hold good up to the breaking point, तो गलत ही है। Stress is directly proportional to strain within elastic limit. तो भाई इसमें से करेक्ट कौन सा हो जाएगा इसमें से 25 का बताइए। 25 का क्वेश्चन जो है वो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बाकी सारे जो हैं वो गलत होंगे, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका हो जाएगा सही, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, the volumetric strain is ratio of, तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या होती है भाई, क्या आंसर होगा 26 का? वॉल्यूमेट्रिक देखिए, original thickness to the change in thickness, change in thickness to the original thickness, original volume to change in volume, change in volume to original volume, यही होगा डी वाला ऑप्शन। 26 का क्या हो जाएगा, चेंज इन वॉल्यूम, हाँ यहाँ पे देखिए चेंज इन वॉल्यूम, जैसे आपने देखा होगा, जैसे अगर हम वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन निकालें तो आपने देखा होगा डेल्टा वी अपॉन वी, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है यहाँ पे। तो यहाँ change in volume upon original volume. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे आपको फॉर्मूला आपने देखा, जो वॉल्यूम वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन होती है वो एक्स वाई और जेड डायरेक्शन में होती है, ठीक है, देखा होगा। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला, जो एक्चुअल फॉर्मूला जो बन जाएगा वो ये फॉर्मूला हो जाएगा, one minus two upon M sigma X plus sigma Y plus sigma Z upon E, ठीक है। यंग मॉडुलस होता है ई, एम होता है यहाँ पे पॉइजन रेशियो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question, question number 27, for ductile material toughness is measure of, ठीक है, टफनेस किससे मेजर करते हैं डक्टाइल मटेरियल केस में? देखिए resistance of scratching, ability to absorb energy up to fracture, ability of absorb energy tensile elastic limit and resistance to indentation. क्या हो जाएगा भाई करेक्ट आंसर, कोई बता सकता है? हम्म, हम्म, हम्म। Fracture of ductile material toughness is measure by, 27 का हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। Ability to absorb energy up to fracture, जो करा चुका हूँ मैं आपको लिए। चलिए हाँ क्वेश्चन देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, कितना है 27, ये 28 है, क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है the maximum stress acting on the bar show in, मतलब कह रहा है मैक्सिमम स्ट्रेस बताइए। ये आपको देखो पी किलोन्यूटन आपको एक फिगर दिख रहा है यहाँ पे, तो इस केस में इस तरीके के देखो क्वेश्चन बहुत आने लगे और, और मध्य प्रदेश ये क्वेश्चन मुझे मतलब एक बुक में मिला था तो मैंने सोचा इसको करा दूँ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो मध्य प्रदेश ये आपका व्यापम जेई में कुछ आया हुआ क्वेश्चन है। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो होगा वो क्या केस बन जाएगा, पी अपॉन ई टू हो जाएगा, ठीक है। प्रेशर जो होता है प्रेशर आपको पता है, प्रेशर होता है एफ अपॉन ए। आपको दिख रहा है अगर मैं यहाँ पे एरिया अगर बढ़ाता हूँ तो प्रेशर हमारा कम होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि प्रेशर जो प्रोपोर्शनल होगा वो वन अपॉन ए के होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं प्रेशर, अगर प्रेशर बढ़ा रहा हूँ तो एरिया कम होगा, तो यहाँ पे अगर एरिया ज़्यादा है तो प्रेशर कम होगा। तो ये यहाँ पे जो करेक्ट इसका आंसर जो हो जाएगा वो होगा पी अपॉन ए टू, ठीक है, सी ऑप्शन इसका हो जाएगा पी अपॉन ए टू। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, in compression test the cast iron specimen would, compression test में कास्ट आयरन, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है ये। Fracture along a right angle of the axis of specimen, fracture along the axis of load, would not fracture, fracture along an oblique plane. Correct answer क्या हो जाएगा भाई बताइए। देखो फ्रैक्चर जो होता है वो ऑब्लिक प्लेन पे होता है, ठीक है। यहाँ पे कास्ट आयरन की बात करी जा रही है तो ये हो जाएगा फ्रैक्चर अलोंग ऑब्लिक प्लेन, ठीक है, जो कि डी आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, select the proper sequence of a following. तो यहाँ पे देखिए भाई, यहाँ पे देखो ये दे रहा है प्रोपोर्शनल लिमिट दे रहा है, इलास्टिक लिमिट दे रहा है, यील्ड पॉइंट दे रहा है, फ्रैक्चर दे रहा है। तो यहाँ पे इसके आंसर है, ये आंसर है ए, ये ए और बी, सी और डी, कौन सा करेक्ट आंसर उसका हो जाएगा ये आपको बताना है। बताइए करेक्ट सीक्वेंस आपको देखना है, तो करेक्ट सीक्वेंस क्या है एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन चार हो जाएगा, तो यही ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। प्रोपोर्शनल लिमिट आएगा, उसके बाद इलास्टिक लिमिट आएगा, उसके बाद यील्ड पॉइंट आएगा, उसके बाद फ्रैक्चर आएगा, ठीक है, फ्रैक्चर पॉइंट। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, when a nut is tightened by the placing a washer below it is the bolt would be subjected to. जब एक नट को नीचे वॉशर रखा रखकर कसा जाता है तो बोल्ट में लगता है, बोल्ट में कौन सा लगेगा भाई, बोल्ट के नीचे वॉशर रखा जाता है तो टेंसाइल स्ट्रेस लगेगा, कंप्रेसिव लगेगा, शियर स्ट्रेस लगेगा, नन ऑफ दीज, बताइए। तो उसके उस पर लगता है भाई टेंसाइल, ठीक है। यहाँ पे देखो बात करी जा रही है सिर्फ बोल्ट की। जब एक नट को वॉशर रखा जाता है, नीचे वॉशर रखा है तो बोल्ट पे लगता है, ठीक है, सब्जेक्ट टू बोल्ट, बोल्ट पे जो लगता है वो टेंसाइल लोड लगता है, टेंसाइल स्ट्रेस होता है, ठीक है, टेंसाइल होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन यहाँ पे कौन सा है, ट्वेंटी थर्टी वन, ये थर्टी टू है, ठीक है, ये थर्टी टू। यहाँ देखिए एबव स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम, तो मैं देखो डायग्राम भी आपको क्लियर कर रहा हूँ। ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है, ये डायग्राम आपको दिख रहा है वो स्ट्रेस क्या मतलब कौन सा डायग्राम है, डक्टाइल मटेरियल का, ब्रिटल मटेरियल का, सॉफ्ट मटेरियल का, नन ऑफ एबव, बताइए। तो करेक्ट आंसर होगा ब्रिटल मटेरियल, ठीक है, ब्रिटल मटेरियल का है ये, तो यहाँ पे हम और भी देख लेते हैं डायग्राम क्या हुआ। देखो स्ट्रेस और स्ट्रेन, ये स्ट्रेन का है, ये स्ट्रेस, तो आपको दिख रहा होगा कंक्रीट ब्रिटल के लिए ये केस बन जाएगा, कास्ट आयरन के केस में ये बन जाएगा, और इस तरीके से बन जाएगा वो माइल्ड स्टील और डक्टाइल का बन जाएगा, ठीक है। इस तरीके के फिगर आपको याद करने हैं, ये सारे बना बना के फिगर याद करने हैं कि कास्ट आयरन के केस में ये ऐसा होता है, कंक्रीट के ब्रिटल मटेरियल में ऐसा होता है, और माइल्ड स्टील डक्टाइल होता है तो इस तरीके का बनेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए इस तरीके अगर बन जाएगा तो मॉडरेट, यहाँ पे मॉडरेटली डक्टाइल क्या होगा, ठीक है, ये हो जाएगा एल्यूमिनियम अलॉय के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर इस तरीके का ग्राफ बनना है तो non linear from start rubber और पॉलीमर्स के लिए इस तरीके का आपका ग्राफ बनेगा स्ट्रेस स्ट्रेन में, ठीक है, ये चीज़ हो जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टी थ्री देखिए, at the principal plane in Mohr circle, principal plane में मोहर सर्किल में क्या होगा, the shear stress is maximum, shear stress is zero, normal stress is zero and tensile stress is zero and shear stress is maximum. क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, थर्टी थ्री का हो जाएगा आपका शियर स्ट्रेस इज जीरो, ठीक है, shear stress is zero, so C answer इसका हो जाएगा शियर स्ट्रेस इज जीरो। चलिए थर्टी फोर देखिए, what is the expansion U D L is the beam. U D L की फुल फॉर्म बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो यू डी एल कौन सा होता है, देखिए आपका जैसे कोई बीम बना हुआ है, ठीक है, तो इसके ऊपर क्या है, इस तरीके से अगर लोड लगा हुआ है इस तरीके, तो इसको हम बोलेंगे यू डी एल, यू डी एल मतलब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट लोड, ठीक है, ये हो जाएगा आपका आंसर थर्टी फोर का ए, ठीक है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड बोलते हैं इसको। चलिए question number B M D thirty five का देखिए, बी एम डी ढलान, the point of contraflexure lies where, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इसको थोड़ा सा आज क्लियर कर लेना और कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर, ये तो कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है, ठीक है। तो कौन, the point of contraflexure lies where, bending moment, bending moment is zero, shear force is zero, bending moment is maximum and shear force change in sign. तो करेक्ट आंसर क्या हो सकता है बताइए, बहुत सारे लोग कंफ्यूजन होते हैं यहाँ पे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे थर्टी फाइव का, वो हो जाएगा A answer, bending moment is zero, ठीक है, बेंडिंग मोमेंट इज जीरो। अब यहाँ पे जो मैं करा दे रहा हूँ वो देखिए, यहाँ पे तीन पॉइंट है, वो ध्यान रख लेना। देखो बेंडिंग मोमेंट द, ठीक है, okay, the bending moment is maximum where shear force diagram change in sign from positive और नेगेटिव। देखो बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होता है जहाँ पर shear force diagram sign change करता है, पॉजिटिव भी होता है और नेगेटिव भी होता है, ठीक है, यहाँ पे कौन पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए in other word, in other word में क्या है, bending moment is maximum at a point where shear force is zero, ठीक है। बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होगा जहाँ पे पॉइंट ऑफ, जहाँ पे पॉइंट होगा वो शियर फोर्स जीरो होगा उस जगह पे, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन आते हैं। और the point of contraflexure occurs overhanging beam. Overhanging beam किस तरीके का बनेगा, जैसे मान लो आ, मैं इस तरीके से बना रहा हूँ, तो यहाँ पे एक मैंने सपोर्ट लगा दी और यहाँ पे बना दी, तो ये लटका हुआ है आगे को, ठीक है, ये लटका, यहाँ पे कोई सपोर्ट नहीं है। तो ओवर हैंगिंग बीम पे ज़्यादातर केस में पाया जाता है पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर। इसको डिटेल में पढ़ना, कभी इसको कराएंगे, ठीक है, या फिर अदर वीडियो देख सकते हो, कोई भी पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर की बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखेंगे thirty six, for a cantilever beam of a length carrying a concentrate load W at its free end, what is the value of bending moment at its free end. बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है फॉर ए कैंटिलीवर बीम, एक कैंटिलीवर बीम है कैरिंग ए कॉन्सेंट्रेट लोड, ठीक है, W at the free end, free end पे एक लग रहा है लोड लग रहा है, what is the value of bending moment, ठीक है। करेक्ट आंसर देखो थर्टी सिक्स का हो जाएगा बी, जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे केस बता रहा हूँ, आपके सामने क्या है, आपके सामने एक इस तरीके से बीम है, ठीक है, यहाँ पे लग रहा है डब्लू लोड, डब्लू लोड लग रहा है, इसकी लेंथ है वो एल है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बना रहा हूँ bending moment maximum, maximum bending moment at a fix, at fix, ठीक है, फिक्स एंड पे जो होगा वो होगा W into L, W L हो जाएगा, ठीक है, फिक्स एंड पे। फिक्स एंड कौन सा है, ये वाला, ठीक है। और बेंडिंग मोमेंट जो होगा, बेंडिंग मोमेंट जहाँ पे maximum at a free end, free end, free end कौन सा है, फ्री एंड ये वाला है, ठीक है, फ्री एंड ये वाला है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो। तो आंसर क्या जो था वो उसमें कह रहा था फ्री एंड पे, फ्री एंड पे क्या हो जाएगा भाई, जीरो हो जाएगा। और फिक्स एंड पे यहाँ पे लिख दे रहा हूँ फिक्स एंड, फिक्स एंड पे होगा W L, W into L, ठीक है, ये ध्यान रखना। और इसमें फॉर्मूले भी पूछ लिया जाते हैं डायरेक्टली, अभी numerical पूछ लिया जाए आपको, यहाँ पे डब्ल्यू दे दिया कुछ और यहाँ पे पूछे बेंडिंग मोमेंट इज मैक्सिमम की कंडीशन में बेंडिंग मोमेंट निकालो, तो डब्ल्यू इंटू फिक्स एंड पे निकालो, डब्ल्यू इंटू एल लगाएंगे, ठीक है। और फेलियर कहाँ पे होगा, फिक्स एंड पे होगा, आपको पता होना चाहिए ये चीज़ें। चलिए तो देखिए नेक्स्ट देखिए थर्टी सेवन देखिए, देखो मेरी बात सुनो पहले, ये बीम वाले जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन मैं आपको numerical में कराऊंगा अच्छे तरीके से। अभी क्या है कि अभी मैं आपका एक, एक सेट और तैयार कर रहा हूँ, इसके बाद मैं पचास क्वेश्चन और तैयार करूँगा, हंड्रेड क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे। इसके बाद एक है numerical, जो numerical तो चल ही रहा है, आ, इसमें एक वीडियो और मैं बना रहा हूँ आपके लिए तैयार कर रहा हूँ, वो है फार्मूला पे। सारे फार्मूला एक ही वीडियो में देखेंगे, सोम के जो फार्मूले हैं वो एक ही बार में हम देख लेंगे, ठीक है, दिक्कत वाली कोई परेशानी है नहीं, बस सपोर्ट करिएगा, आपको आपको कंटेंट अच्छे से अच्छा मिलेगा। इसका जो लाइक और वो मैंने सब्सक्राइबर का टारगेट बता दिया है, वो आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है, वो बस मेरी रिक्वेस्ट है आपसे सभी से। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टी सेवन देखिए, इस simply supported beam, simply supported beam at its of length, length यहाँ पे देखो, लेंथ यहाँ पे एल है, ठीक है, ई बन गया, कोई दिक्कत नहीं, एल है, and carries uniform distribute load W kilogram per unit length, the bending moment mid span will be, ठीक है। चलो तो सिंपली सपोर्टेड बीम है भाई, सिंपली सपोर्टेड बीम है, आपको पता होना चाहिए सिंपली सपोर्टेड बीम पे क्या होता है, ये आपका लोड लगा इस तरीके से, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे डब्ल्यू एल बाई फोर, ठीक है, थर्टी सेवन का, थर्टी सेवन का सी हो जाएगा W L square by eight, क्योंकि simply supported beam it is length carry uniformly distributed लगा है, यू डी एल लगा है, सॉरी पॉइंट लोड नहीं लगा है, यहाँ पे पॉइंट लोड नहीं है, ठीक है, यू डी एल लगा है क्योंकि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूटेड लोड दे रहा है, तो इस तरीके से यहाँ पे बनेगा, तो इस केस में आपका जो हो जाएगा वो ये हो जाएगा, ठीक है, W L square by eight हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है bending moment, moment simply supported beam of a length L carrying a point load, ठीक है, ये दूसरा क्वेश्चन है, जिसे अब, अब ये वाला है, ठीक है, अब इस पर पॉइंट लोड लग रहा है, तो डब्ल्यू यहाँ पे एल होगा, यहाँ पे डब्ल्यू होगा, ठीक है, तो यहाँ पे इस केस में क्या होगा, डब्ल्यू एल बाई फोर। तो केस अलग अलग हो सकते हैं सारे, यूडीएल लगेगा तो कुछ अलग फॉर्मूला बन जाएगा, यूडीएल में क्या बन रहा था W L square by eight, direct आपका क्वेश्चन भी न्यूमेरिकल भी बन जाएगा यहाँ से, ठीक है, और सिंपली सपोर्टेड बीम में आप पॉइंट लोड लग रहा है तो डब्ल्यू एल बाई फोर बन जाएगा, तो ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखेंगे क्या है, which type of support has a reaction and a bending moment of component. तो कौन सी सपोर्ट रिएक्शन करती है, फिक्स सपोर्ट करती है, सबको पता होना चाहिए, ठीक है, फिक्स सपोर्ट करती है, तो सी आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, in a cantilever beam with a point load it free end the maximum bending moment occurs. देखो ठीक है, ये एक ये इस तरीके का बना है, ठीक है, ये डब्लू यहाँ पे लग रहा है, ठीक है, ये यहाँ पे फिक्स है, तो ये पूछ रहा है <clears throat> एक cantilever beam with point load, point load है, ठीक है, it's free end, free end पे पॉइंट लोड लग रहा है, तब मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट ऑकर, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे होगा ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो चालीस का होगा सी, फिक्स एंड पे, जो मैं आपको बता चुका हूँ अभी बता, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पूछ रहा है, मिनिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे होगा, फ्री एंड पे, ठीक है, ये चीज़ होनी चाहिए। चलो तो देखिए positive, positive bending moment is also known as, तो पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट जो होता है वो उसको क्या बोलते हैं, सैगिंग बोलते हैं, सैगिंग, ठीक है, सैगिंग बोलते हैं। ये काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है। हॉगिंग क्या होता है, आ, यहाँ पे देखो एक बार बनी हुई, ये वाला, ये देखो, ठीक है, नीचे वाली सरफेस है वो क्या होगी, कंप्रेसिव होगी, ऊपर वाली जो होगी वो टेंसाइल होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो मैंने क्लियरली बता दी हैं कि हॉगिंग जो होता है, हॉगिंग वो con-, contraction of a bottom surface होता है, मतलब बॉटम सरफेस होगी वो कॉन्ट्रैक्शन होगी, मतलब वो कंप्रेसिव होगा। यहाँ पे इसको बोलेंगे निगेटिव, मतलब also called negative bending moment, ठीक है, तो इसको बोलेंगे हॉगिंग। उसके बाद देखिए सैगिंग अगर आ जाए तो इसको बोलेंगे, यहाँ पे, अ, फिगर तो वही है, टेंसाइल वाला ऊपर होगा, कंप्रेसिव वाला नीचे होगा, तो इसको बोलेंगे also called positive bending moment, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए, if section modulus of a beam is increase the bending stress is the beam will, अगर सेक्शन, अ, सेक्शन मॉडुलस को हम अगर, अ, इंक्रीज करेंगे तो बेंडिंग स्ट्रेस में क्या इफेक्ट होगा। तो सेक्शन मॉडुलस अब क्या होता है, जेड बराबर आई अपॉन वाई होता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो सेक्शन मॉडुलस अगर आपका इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे बेंडिंग स्ट्रेस जो होगा वो आपका डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, डिक्रीज का सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेंडिंग इक्वेशन। आपको देखो बेंडिंग इक्वेशन पता होना चाहिए, M upon I sigma upon I E upon R, ये बेंडिंग इक्वेशन है, ठीक है। एम का अगर ये दो दोनों आप एम और आई और आपका क्या है सिग्मा अपॉन वाई, अगर यहाँ से आप एम का वैल्यू निकालोगे तो आपको पता है सिग्मा आई अपॉन वाई हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, तो आप यहाँ से ये चीज़ हो जाएगी, तो एम की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई, आई अपॉन आई, जो आई अपॉन जेड बराबर क्या होता है, जेड बराबर क्या होता है भाई, जेड बराबर सेक्शन मॉडुलस होता है, तो जेड बराबर आई अपॉन वाई होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस केस में देखो यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे एम बराबर सिग्मा इंटू जेड बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है कि हम अगर स्ट्रेस जो इजकल टू जो निकलेगा वो एम अपॉन जेड निकलेगा, और जो, जो होगा stress directly proportional to one upon Z होगा। अब यहाँ से केस में क्या निकलता है, अगर आप स्ट्रेस बढ़ाओगे तो सेक्शन मॉडुलस क्या होगा, वो डिक्रीज होगा। तो सेक्शन मॉडुलस अगर डिक्रीज होगा तो स्ट्रेस होगी वो, वो इंक्रीज होगी, क्योंकि यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी आपको दिख रहा है, ठीक है। ये केस में आपको समझना चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्टी थ्री देखिए, एक cantilever beam is loaded with a downward transverse load, the upper layer of a beam will have.
क्या क्वेश्चन है? एक कैंटिलीवर बीम पर ऊपर से नीचे की नीचे की ओर, हाँ ठीक है, ओके, ऐसे कैंटिलीवर बीम बना है एक, और इस तरीके से, जैसे इस तरीके से लोड लगाए तो आप इस, ये आप देखो लोड लगेगा तो ये इस तरीके के, इस तरीके की झुक जाएगी, ठीक है। तो क्या बोलेंगे इसको, क्या करें, एक कैंटिलीवर बीम पर ऊपर से नीचे की ओर अनुप्रस्थ भार लगाए तो बीम के ऊपर की सतह पर भार होगा, ऊपर की सतह पर टेंसाइल भार होगा, कंप्रेसिव टेंसाइल होगा ना, सही है ना। फोर्टी थ्री का क्या हो जाएगा, टेंसाइल स्ट्रेस, ठीक है, टेंसाइल हो जाएगा। तो आपको इस, इससे समझ जाना चाहिए कि अगर मैं यहाँ पे अगर लोड लगाता हूँ तो इस तरीके से आपका ये कंडीशन बन जाएगी, ये नीचे वाली तो कंप्रेसिव हो जाएगी, ऊपर वाली टेंसाइल हो जाएगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं question number forty four, which the correct option for the polar moment of inertia. मैं करा चुका हूँ पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या था बताइए। मैं आपको देखो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया करा चुका हूँ, सेक्शन मॉडुलस का भी फार्मूला करा चुका हूँ जो कि आपका शाफ्ट के केस में। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई बताओ, फोर्टी फोर का क्या हो जाएगा, thirty pi B four upon thirty two, ठीक है, polar moment of inertia B हो जाएगा <clears throat> pi D four upon thirty two. देखो यहाँ पे <clears throat> the term R is known as, कौन सा क्वेश्चन है भाई, चवालीस, forty four, forty five. The term R is known as, तो टर्म जो आर होता है वो क्या हो जाएगा भाई, आर क्या है इस जगह पे, ये वाला आर, तो आर क्या हो जाएगा भाई, radius of curvature, radius of curvature हो जाएगा। बाकी सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, एम क्या है, सिग्मा क्या है, बाई क्या है, ये सारी चीज़ें पता होना चाहिए आपको। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखिए, the property of a material which enables it is withstand bending without fracture is known as, without fracture तो क्या बोलेंगे इसको, फ्लेक्सुरल रिजिडिटी बोलेंगे। तो आपको पता होना चाहिए फ्लेक्सुरल रिजिडिटी होती है वो ई इंटू आई होती है, ठीक है, ये फ्लेक्सुरल रिजिडिटी होती है, ठीक है, इसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, forty seven, a leaf spring is automobile is use use, तो लीफ स्प्रिंग किस लिए भाई ये होती है, टू एब्जॉर्ब शॉक, ठीक है, शॉक को एब्जॉर्ब करने के लिए, सी आंसर हो जाएगा। फोर्टी यहाँ पे कितना हो गया ये forty seven, forty eight. Moment of inertia of a circular section is, circular section is, moment of inertia simply पूछा है आपको, तो pi D four upon sixty four ही हो जाएगा, जो कि ए आंसर है। चलिए moment of inertia of a solid sphere is when M mass of the solid sphere radius of the sphere. ठोस गोले के लिए जड़त्व आघूर्ण, तो ठोस गोले के लिए जड़त्व आघूर्ण देखो ये आपका अभी बार्क में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था अभी, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, तो two by five M R square, ठीक है, ये हो जाएगा आपका सी आंसर, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे देखो वृत्ताकार छल्ला के लिए M R square, circular disc के लिए हो जाएगा one by two M R square, solid sphere के लिए हो जाएगा two by five M R square and गोलीय कोश, ठीक है, राउंडेड कोस्ट के लिए हो जाए two by three M R square, ठीक है। ये आपकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया है सारे। क्वेश्चन नंबर पचास देखिए, the polar section modulus of a solid circular shaft is diameter D about the axis through a centre of gravity is. तो पोलर सेक्शन मॉडुलस कराया है मैंने पाई डी क्यू वन सिक्सटीन, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा? बी ऑप्शन। क्या था यहाँ पे? Pi D Q upon sixteen, जो मैं करा चुका हूँ आपको बीच में। तो देखिए मैंने आपको यहाँ पे पचास क्वेश्चन पूरे करा दिए हैं। बस आप इसके बाद देखिए ये एक सौ पचास वाला वीडियो कभी भी आपका कभी भी एग्ज़ाम हो, ठीक है, कभी भी आपका एग्ज़ाम हो, कभी भी कोई भी एग्ज़ाम हो आपका मैकेनिकल का, ठीक है, इस वीडियो को ज़रूर देख के जाया करना हमेशा रिवीजन करके, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो है ये, ठीक है, एक सौ पचास क्वेश्चन का mechanical engineering का। बाकी यहाँ पे एक वीडियो इसकी लिंक है, आप पीडीएफ मिलेगी। आप देखो जैसे आप यूट्यूब पे डालोगे एक सौ पचास by mrk study, तो आपको ये वाला वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा क्या है, Production by mrk study, ठीक है, इस तरीके। तो टॉप इसमें बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है पार्ट ए, मैंने इसमें पचास क्वेश्चन कराए हुए हैं, तो ये अच्छा वीडियो है, आप एक इसको बार एक, एक बार इसको देखिएगा ज़रूर। प्रोडक्शन से जैसे मतलब प्रोडक्शन में दिक्कत होती है बहुत सारे लोगों को, तो प्रोडक्शन से यहाँ से बहुत अच्छी तरीके से मैंने एक प्रोडक्शन कराया हुआ है, ठीक है, ये चीज़ होगी। बाकी सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। अगर यहाँ से जितने भी व्यू मिलते हैं उतने ही सब्सक्राइबर मुझे मिल गए तो आपकी बहुत बड़ी एक हेल्प होगी मेरे चैनल के लिए। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी मैंने मेहनत करी है, मैं आपको पीडीएफ तो दूंगा ही, आज नहीं तो कल पीडीएफ ज़रूर दूंगा मैं, लेकिन अगर मैं आज ही पीडीएफ दे दूंगा तो मैंने जितनी मेहनत करी है उसका मुझे कुछ तो मिलेगा नहीं। और फ्री में ना, मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ, फ्री में ना किसी के लिए कुछ भी मत करिए, क्योंकि आपकी रेस्पेक्ट कोई नहीं करेगा, ठीक है। और आज, आज क्या है कि मैं कोशिश करता हूँ आप सभी के लिए टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ जाना है। टेलीग्राम की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको, और अगर नहीं आप उससे कनेक्ट हो पा रहे हैं तो आपको क्या करना है, mrk study डालना है। तो इस तरीके का जो लोगो है आपको येलो कलर का दिख रहा है mrk study, इस तरीके का लोगो आपको मिलेगा वहाँ पे। डिप्लोमा के लिए अलग होगा, आईटीआई वाला अलग होगा। देखिए दो ग्रुप बने हुए हैं, ठीक है। तो वहाँ पे इसकी पीडीएफ, सारी पीडीएफ मिल जाती है वहाँ पे। पीडीएफ सेक्शन में आप जाओगे ना आप टेलीग्राम, तो पीडीएफ सारी मिल जाएंगी वहाँ पे। अब देखो एक दो साल पुराना कोई वीडियो, एक साल बाद पुराना, अब उसको बोलो सर मुझे इसकी पीडीएफ चाहिए, तो या तो एक बात है कि या तो मैं एक वेबसाइट बनाऊं, तो वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन बनाऊं, तो उसके लिए कम से कम बहुत रुपया होना चाहिए, ठीक है। मैंने बात करी तो एक लाख रुपये मांग रहे हैं, ठीक है। अब देखो फ्री में तो कुछ बनता नहीं है, और आपके लिए मैं मेहनत करूँगा तो पैसा तो लगेगा। जैसे अगर मैं आ, कर रहा हूँ, क्या कहते हैं, वेबसाइट बना रहा हूँ, तो वेबसाइट में भी कम से कम सात आठ हज़ार रुपये खर्च हो जाता है। बनने के लिए तो तीन चार हज़ार में हो जाएगा, लेकिन उसमें कंटेंट डालना, सारी चीज़ें करना, तो उसमें टाइम लगता है, और अकेले करना तो मुश्किल है, क्योंकि मैं आपको वीडियो बनाऊंगा कि वेबसाइट को क्रिएट करूंगा या फिर उसके बारे में देखूंगा, ठीक है। तो पैसा तो लगेगा। तो देखो फ्री में नहीं होगा कुछ भी, पैसा बहुत खर्च हो जाएगा, और इतना पैसा जैसे आप सोच रहे हो उतना पैसा मुझे यूट्यूब से नहीं मिल रहा है जैसा आप सोच रहे हो, ठीक है।
तभी मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप सभी लोग मेरी हेल्प करिए, जिससे मैं एक एप्लीकेशन बना सकूँ, उस पर पीडीएफ में डाल सकूँ। मैं पीडीएफ देखो बहुत सारी फ्री में भी डालूंगा और जो अच्छी पीडीएफ है उसको थोड़ा सा पैसा लूँगा, ज़्यादा नहीं लूँगा, जिससे क्या है मेरा जो एप्लीकेशन का जो चार्ज है, मान लो एप्लीकेशन का पर ईयर का जो चार्ज होगा वो भी तो निकलेगा, ठीक है। मैं ज़्यादा पैसे आपसे डिमांड नहीं करूँगा। बहुत सारे लोग बहुत बहुत रुपये में पीडीएफ बनाते हैं या फिर मतलब कंटेंट बहुत बहुत दो दो सौ रुपये में देते हैं, पाँच सौ पाँच सौ, मैं कम ही रखूँगा, ठीक है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा मिल जाए, बस ज़िंदगी थोड़ी सी चल जाए, समझ रहे हो ना, इस तरीके से। ज़्यादा डिमांड करना ज़रूरत नहीं है। मैं, मैं ईमानदारी से काम करता हूँ। आपने देखा होगा मैं अगर उल्टा सीधा काम करता अगर मैं मान लो, तो बहुत सारे उल्टे सीधे वीडियो भी बनाता और आपको गुमराह करता, मैं आपको गुमराह कभी नहीं करता मैं, ठीक है। तो बस सच्चाई के साथ बने रहिएगा अच्छी तरीके से, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। और कोई भी दिक्कत आपको लग रही है इस, इस क्वेश्चन से रिलेटेड कि आपका सर ये वाला क्वेश्चन, इसमें कुछ दिक्कत है, तो आप बताना ज़रूर। बाकी ये वीडियो आपका एक नॉर्मल क्वेश्चन का था, <clears throat> नॉर्मल मतलब बेसिक क्वेश्चन थे, इसमें ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चन नहीं थे। अब थोड़ा सा करेंगे तो एक अलग टाइप के क्वेश्चन करेंगे, उसमें भी देखेंगे, जैसे आपका स्लेंडरनेस रेशियो हो गया, या फिर मान लो और भी क्वेश्चन है सिलेंडर से रिलेटेड होते हैं, पीडी आपका जो भी हुप स्ट्रेस हो गया या फिर लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस हो गया, इस तरीके से क्वेश्चन देखेंगे आगे, ठीक है। तो पूरा एक पचास क्वेश्चन का और भी वीडियो होगा, वो पार्ट बी होगा, ठीक है। ये पार्ट ए था, इसको सिंपली पार्ट ए नहीं बोलेंगे, मतलब लेकिन पार्ट बी आपको दिखेगा उसमें, ठीक है। तो आप बताना पार्ट बी किस किस को नीड है, वो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि सर पार्ट बी भी लेके आइए, तो मैं उसका पार्ट बी भी क्रिएशन करूँगा आपके लिए, सिर्फ आपके लिए। और न्यूमेरिकल मैंने कल कराया था, आप सिर्फ ने एक आंसर का क्वेश्चन दिया है, एक बंदे ने बस दिया है। बहुत ही थैंक यू बोलूँगा उसको कि आपने एक मेरे एक क्वेश्चन का आंसर दिया है, क्योंकि लोग ना, मैं जितनी मेहनत कर रहा हूँ ना, आप उतना सपोर्ट कर नहीं रहे हो मेरे साथ, ठीक है। अभी लड़की कोई पढ़ा रही होती सुंदर सी तो बहुत जल्दी आप उसका सपोर्ट कर लेते। <laughs> यही तो बात है, एक कोई बंदा इंसान मेहनत करेगा ना आपके लिए तो तुम उसको सपोर्ट नहीं करोगे। लड़की पढ़ा रही हो सुंदर सी।